पाए हर खबर सबसे पहले सिर्फ लाइफ टुडे पर सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाए मेरे पिता जी की चगुदा पाँच दोजार एकईस को तवियत अचानक खराब हो गई थी तो मैं उनको सिरी राम प्रसाद होस्पीटल में लेकर आया और डर्टर साब का नाम है संजीब नरंजन उनके हैं एड़मेंट कराया तो देखा कि ऑक्सवेजियन की कमी है और पे में दे रहे हैं तो हमने इस मामले में उनसे जानकारी ली दूसरे मेडिकल से जब लेकर वही इंजेक्शन हम लेकर आये और उनको बदाया कि सर इन दोनों में अंतर क्या है आप यही मार्केट से हमें सास्ट रुपए का मिला है और आप 2700 का दे रहे हो तो उन्हों नहो जिसमें कुछ पता नहीं है बोले मेडिकल से पूछो मेडिकल वाले के पास जब जाकर पूछा तो उन्होंने उन्होंने भी मना कर दिया कि मुझे जानकारी नहीं है और बिल मागने पर उन्होंने बिल देने से मना कर दिया किसने दिया था इंजेक्शन मेडिकल संचा लग से कुछत कारवाई करने हैं तू यहां पर आज़ दिखाए दे रहें इनके उपर प्रिशासिंग की तरफ से अभी तक कोई कारवाई क्यों नहीं की गई है देखिए देरान बिल्कुल बता दू कि जालों में लगातार आपदा में अफसर डोलने का काम चिकिस्कों दोरा किया जा रहा है जिस तरीके से लगातार कोरोना के मामले बन रहे थे उसके बाद प्रावेट हॉस्पिटलों को भी सरकार दोरा चालू करा दिया गया था कि अ प्रावेट है जो की मार्केट में 600 रुपाए से 700 रुपाए की खीमत है लेकिन जो कौश में क्वाली क्लीनिक है नदिगाउ रोड पर वहाँ पर दक्तर संजीब नरेंगें दोरा लगातार लोगों जो मरी जा रहा है उनसे 2700 रुपाए में उस इंजेक्शन को बसूल की ज चाहे लेकिन पिमोद्व दोरा कहा जा रहा है कि उनकी तग्यान में नहीं है तो कहीं ने कहील पर प्रशास्मी खारी भी लगाता ला पarna कर रहा है जिस तरीके से मरीजों को लूटा जा रहा है कहीं न कहीं जालों इसकी लिए खत्रा है और लगाता जिस तरीके से कहा जा रहा है सरकार दोरा की कोई भी प्राइविट हॉस्पिटल की प्रकार की ब्लैक में काला बागा भी इस इंजेस्टन और दवाईयों की ना करें लेकिन यहाफ़ इस तरीके का लगातार मामला सामने के आने के बादूत भी किसी भी प्रकार की कोई कार्वाई ना तो मेडिकल अज़कारियों दवारा की जारी है ना ही जिलापकासन दवारा की जारी है धेरन जियनुस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया